अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा Topic है वो है mechanism of biological nitrogen fixation. ये ऑर्गेनिज्म की बॉडी में Nitrogen Fixation कैसे होती है, इस चीज़ के लिए आज हम इसका मैकेनिज्म डिस्कस करेंगे। Following reactions take place during biological nitrogen fixation. इसमें जो इसमें ना ये ये एक मल्टीपल स्टेप रिएक्शन है। Biological Nitrogen Fixation है कि Nitrogen Gas लिविंग ऑर्गेनिज्म खासतौर बैक्टीरिया नाइट्रोजन गैस को फिक्स करते हैं इन यूजेबल फॉर्म। इसे क्या कहते हैं? Biological Nitrogen Fixation कहते हैं। अब ये नाइट्रोजन गैस को कैसे यूजेबल फॉर्म में लाया जाता है, उस नाइट्रोजन गैस को सबसे पहले किस में तब्दील किया जाएगा? इसमें जो पहला स्टेप है वो है Formation of Ammonia. अब अमोनिया का फार्मूला क्या है? NH3। अब इसमें Biological Nitrogen Fixation में कि जानदार नाइट्रोजन गैस को कैसे फिक्स करते हैं। अब देखें ना, क्योंकि नाइट्रोजन साइकिल जैसे आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा हुआ है कि Nitrogen Fixation जो कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म के ज़रिए होती है वो बैक्टीरिया करते हैं। प्लांट नाइट्रोजन गैस को फिक्स नहीं करता, यूज डायरेक्ट यूज़ नहीं करता। लेकिन आजकल जेनेटिक इंजीनियरिंग को यूज़ करके प्लांट्स के अंदर प्लांट्स के अंदर Nitrogenase एंजाइम को इंट्रोड्यूस करवाया गया है, जिससे वो भी क्या कर रहे हैं, नाइट्रोजन गैस को डायरेक्ट फिक्स कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो पहला स्टेप है Biological Nitrogen Fixation का, उसमें क्या होता है, उसमें अमोनिया बनती है। अब अमोनिया कैसे बनेगी, ये आप लोगों को स्क्रीन पे एक स्टेप नज़र आ रहा है जिसमें नाइट्रोजन गैस के साथ एट इलेक्ट्रॉन होते हैं, सोलह एटीपी यूज होती है और आठ हाइड्रोजन। तो एज अ रिजल्ट क्या बनता है, दो अमोनिया बनते हैं, हाइड्रोजन गैस बनती है और सोलह एडीपी बनते हैं। इस रिएक्शन से देखें कि ये अब ये इस रिएक्शन को एक एंजाइम होता है जिसका नेम होता है Nitrogenase. ये एंजाइम क्या करता है, इस रिएक्शन को कंट्रोल करता है। अब इस इक्वेशन में देखें कि नाइट्रोजन गैस जो कि एटमॉस्फेयर में है, बैक्टीरिया इसको अपटेक करेंगे और अपने सेल के अंदर इस रिएक्शन को करवाएंगे। इसमें जो इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन जो यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है वो एनएडीएच देता है। कौन देता है? एनएडीएच। और इस रिएक्शन को एनर्जी के जरिए कैटलाइज भी करवाया जाता है। एनर्जी यहाँ पे यूज होती है और एनर्जी कौन देता है? एटीपी देता है। Enzyme nitrogenase control this reaction. This enzyme contain two metallic component, molybdenum and iron. This reaction is not simple. Several intermediates compound are formed. यानी कि नाइट्रोजन गैस डायरेक्ट अमोनिया नहीं बन जाता, इसके दरमियान में इंटरमीडिएट कंपाउंड भी बनते हैं। खास बट ये कंपाउंड अनस्टेबल होता है जो फौरन ब्रेक करके नेक्स्ट कंपाउंड बना देती है। Therefore they are not clearly identified. Diamide nitrogen के साथ एक हाइड्रोजन होगी, डबल बॉन्डेड होंगे, फिर नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन होगी। And hydrazine.
NH2 के साथ क्या होगा, NH2 एक और ग्रुप अटैच होगा और एज अ रिजल्ट क्या बन जाता है, यहाँ पे जाके अमोनिया बन जाता है। They are formed during formation of ammonia. Hydrogen for this reaction is donated by NADH2. Respiration provide energy. अब देखिए ना, रेस्पिरेशन यानी कि एरोबिक रेस्पिरेशन जो कि यहाँ पे क्या देगा, एटीपी देगा और इस रिएक्शन को कंप्लीट किया जाता है। आप लोग ये सामने स्क्रीन पे देखें, ये एक एंजाइम है, इस एंजाइम का नेम क्या है, Nitrogenase. अब ये क्या करेगा, इस नाइट्रोजन गैस को अपटेक करेगा ये एंजाइम जो कि बैक्टीरिया में होता है, और अपने साथ किसको अटैच करवाएगा, दो हाइड्रोजन्स को। ठीक हो गया पॉइंट। अब इसके साथ क्या होगा, ये नाइट्रोजन आके अटैच होगी इस एक्टिव साइट पे, दो देखिए N2 nitrogen gas है, ये N और N दो नाइट्रोजन आ रही है, ये दो नाइट्रोजन इस एंजाइम की एक्टिव साइट पे अटैच हो जाती है, बाइंडिंग ऑफ सबस्ट्रेट। अब इसके साथ क्या होगा, अब इसकी रिडक्शन होगी, हाइड्रोजन देखिए NADH2 ये हाइड्रोजन देगा, दो हाइड्रोजन आ गई जो कि इस नाइट्रोजन के साथ अटैच हो गई और ये क्या बना दिया, Diamide बना दिया। फिर उसके बाद दो मजीद नाइट्रोजन आती है, वो आके भी क्या करेंगी, इस एंजाइम के साथ जो कि नाइट्रोजन अटैच थी, दो हाइड्रोजन पहले आई थी, दो हाइड्रोजन मजीद आ गई, तो क्या बन जाएगा, इस मजीद रिडक्शन से Hydrazine बनेगा। फिर मजीद रिडक्शन होगी, मजीद नाइट्रोजन आएंगे और क्या बनेंगे, नाइट्रोजन के साथ तीन हाइड्रोजन, इस नाइट्रोजन के साथ तीन हाइड्रोजन, Ammonia Ammonia बनता है। फिर क्या करता है ये एंजाइम अमोनिया को यहाँ से रिलीज कर देता है और मजीद नाइट्रोजन को क्या करेगा, अपने साथ अटैच करेगा। समझ आई इस बात की? और यहाँ पे ये इसका रिएक्शन होता है कि इसमें क्या करता है, अमोनिया कैसे बनता है कि सबसे पहले बैक्टीरियाइड, इस रिएक्शन को कहाँ पे करवाया जाता है, बैक्टीरिया में, क्योंकि बैक्टीरिया का living organism, this is called nitrogen biological oxidation, sorry biological nitrogen fixation, जो कि बैक्टीरिया में होती है कि वो नाइट्रोजन गैस को यूज करते हैं और उसको फिर किस में कन्वर्ट करते हैं, सबसे पहले अमोनिया में। इसके बाद फर्दर रिएक्शन चलेगा जिसे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आप लोगों ने ये नोट करना है कि नाइट्रोजन गैस को Nitogenase एंजाइम अपटेक करता है, NADH हाइड्रोजन देगा, रिड्यूस होगा और क्या बना देगा, अमोनिया बना देगा। और ये रिएक्शन किस में हो रहा है, बैक्टीरिया में। तो this is called nitrogen fixation by biological method. आप लोग इसको रिवाइज करें। कोई भी क्वेश्चन आप लोगों के पास क्यूरी हो नाइट्रोजन से अमोनिया बनने के हवाले तक इस वीडियो में है, तो आप लोगों ने comment section में आके अपना क्वेश्चन लाजमी पूछना है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।